रहे तिरंगा हाथों में, रहे तिरंगा हाथों में इनकलाब की बोली हो, जो भारत मुर्दाबाद कहे उसके सीने में गोली हो, जो भारत मुर्दाबाद कहे उसके सीने में गोली हो, जो भारत मुर्दाबाद कहे उसके सीने में गोली हो, जो भारत मुर्दाबाद कहे उसके सीने में गोली हो, सीने में गोली हो, जो भारत मुर्दाबाद कहे उसके सीने में गोली हो, जो भारत मुर्दाबाद कहे उसके सीने में। सुबह से शाम तक कोई भी काम कीजिए, हमेशा राम का नाम लीजिए। जो जय श्री राम का नाम नहीं ले सकता कभी भी देश हित और धर्म हित में काम नहीं कर सकता। पांच गांव मांगे थे, पांच गांव मांगे थे। भारत के सनातनी संगठन पांच कानून मांग रही हैं। पांच कानून का जो मांग है आज जंतर मंतर से कम से कम मान के चलिए 500 से ऊपर सनातनी संगठनें इस जंतर मंतर पे इकट्ठा हुई हैं।
देश की राजधानी में इन दिनों आंदोलन हो रहा है, जहां आपको बताएं Bharat Bachao Andolan को लेकर सभी हिंदू संगठन एक मंच पर आ गए हैं और राजधानी की सड़कों पर, दिल्ली की सड़कों पर वो हुजूम, वो जनसैलाब उमड़ कर आया, जहां पर आपको बता दें कि पांच कानूनों की मांग को लेकर सभी हिंदू संगठन एक हो गए हैं, जहां समान शिक्षा, समान नागरिकता संहिता, घुसपैठ नियंत्रण, धर्मांतरण नियंत्रण और जनसंख्या नियंत्रण को लेकर देश की राजधानी में आंदोलन हो रहा है, जहां पर हिंदू आर्मी चीफ भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है और लगातार जो पांच कानून है उनको लेकर मांग कर रहा है। हमारे साथ इस वक्त हैं सुशील तिवारी, जो हिंदू आर्मी के चीफ है, जिनसे जानते हैं कि आखिर घुसपैठ किस तरह के लोग हैं और जनसंख्या नियंत्रण क्या सरकारें नहीं कर पा रही हैं, और जो समान नागरिकता की बात की जा रही है, धर्मांतरण नियंत्रण की बात की जा रही है, जनसंख्या नियंत्रण के लिए भी केंद्र सरकार, प्रदेश सरकार कदम उठा रही है। सुशील जी, आखिर जो आंदोलन हो रहा है, इससे पहले इस तरह का आंदोलन देखने को नहीं मिला, क्या कहना चाहेंगे अपने आंदोलन पर? और जो पांच मांगे हैं, जैसा कि आप लोगों ने अपने पोस्टर में दर्शाया कि भगवान श्री कृष्ण ने पांच गांव मांगे थे और आप पांच कानून मांग रहे हैं जिस पर गिरफ्तारियां हो रही हैं।
हमने पांच कानून मांगे, आपने देखा कैसे लोग विलाप कर रहे हैं, जो वामपंथी लोग हैं कैसे विलाप कर रहे हैं। बोलते हैं हमने हेट स्पीच के नारे लगाए। मैं कहता हूं हमने नारे लगाए, मैं इस बात का स्वीकार करता हूं, हमने नारे जंतर मंतर पे लगाए, हमारी हिंदू आर्मी ने लगाए, हमारे कार्यकर्ताओं ने लगाए, सैकड़ों संगठन के कार्यकर्ताओं ने लगाए। इस बात से कहीं भी पूरी पूरी ज़िम्मेदारी लेती है हिंदू आर्मी। पहली बात। दूसरी बात, हमने नारे लगाए क्या थे? हमने नारे यही लगाए थे कि रहे तिरंगा हाथों में, रहे तिरंगा हाथों में और इनकलाब की बोली हो, और जो भारत मुर्दाबाद कहे उसके सीने में गोली हो। जो भारत मुर्दाबाद कहे उसके सीने में गोली हो। हमने इस तरीके के वहाँ पे
सुशील जी, नहीं लगता आपको कि कानून है, न्यायालय है, वो सजा देगी इस तरह के लोगों को?
कानून है, न्यायालय है, तो डकैत रुपए टिकैत को क्यों नहीं सजा दे देती है? अमानतुल्लाह खान खुले खुले सुअर की तरह घूम रहा है, उसको क्यों नहीं सजा दे देती है? वो वैसी पंद्रह करोड़ बोलता है, पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दो, हम पंद्रह करोड़ ऐसी की तैसी कर देंगे, उसको क्यों नहीं कानून सजा दे देती है? हम जब राष्ट्र की बात करने आते हैं, राष्ट्र हित में नारे लगाते हैं, राष्ट्रवाद की बात करते हैं, हम पाँच कानून की मांग करते हैं, हमने कौन सी बात गलत कर दी नारों में या अपने वक्तव्यों में? हमने तो यही कहा भैया कि ये जो मुसलमान है, भारत का मुसलमान, ये गद्दार है। और गद्दार कैसे है? क्योंकि जब सरकार आज से सत्तर साल पहले, जब भी ये पचास साल पहले कानून आह्वान हुआ, कैंपेन चला कि हम दो हमारे दो, जो है आप लोग करिए, हमारे पाँच मांगों में महत्वपूर्ण मांग है जनसंख्या नियंत्रण। जनसंख्या नियंत्रण हमारा महत्वपूर्ण मांग था, उसी पे वो विषय हमारा था, हमें मिला हुआ था, हमने बात करी, हमने कहा ये हमको सुला दिया गया, हम दो हमारे दो करके, हम दो भी नहीं पैदा करें, एक भी एक ही पैदा, एक, एक ही पैदा करते रह गए राष्ट्रहित के अंदर। लेकिन ये क्या किए कि ये पांच से दस विवाह करके, दस शादियां करके और पंद्रह से चालीस बच्चे, पचास बच्चे पैदा करने लगे, ये हलाला करने लगे। बोलते हैं एक औरत की कैपेसिटी है पंद्रह बच्चे, बारह बच्चे देने की, तो चार चार भी पत्नियां, आठ आठ पत्नियां एक एक मुसलमान रखता है, क्योंकि एक औरत की, एक फीमेल की, महिला की कैपेसिटी है ना, कितना जन्म दे देगी भेड़ बकरी की तरह। तो ये भेड़ बकरी की तरह यहां पे पैदा कर रहे हैं। अब प्रॉब्लम ये है कि वो कहते हैं अल्लाह मुल्ला की देन है, अल्लाह वल्लाह की देन है, कि कौन अल्लाह, मैं तो जानता नहीं कोई अल्लाह भी होता है कि नहीं। हाँ, हम लोग ने तो कहा छोड़ो अल्लाह को, आ जाओ भगवान श्री राम के शरण में।
लेकिन, लेकिन सुशील जी, लोग, लोगों का कहना है कि आपकी आर्मी और हिंदू संगठन जो वहाँ एकत्रित हुए हैं वो भड़काऊ बयान दे रहे हैं, भड़काऊ भाषण दे रहे हैं, जिससे दंगा, जिससे दंगा हो सकता है।
सर कहाँ भड़काऊ दे रहे मैं मैं कहाँ भड़काऊ दे रहे हैं? हम तो कह रहे हैं तुम पचास पैदा क्यों कर रहे हो? तो कहते हैं हम शरीयत के हैं, अल्लाह की देन है। तो हमने कहा नहीं भाई, अल्लाह की देन नहीं है, तुम षड्यंत्र कर रहे हो, क्योंकि तुम्हारे ये जो बच्चे पैदा होते हैं कूड़ा बिनते हैं, ये पंचर बनाते हैं, ये कूड़े में रहते हैं, जिसे सुअर जात रहती है वैसे रहते हैं। और उसके अंदर जो है ये 18 साल बाद इस साजिश के तहत, षड्यंत्र के तहत कि वही बच्चे जो ये रोहिंग्या टाइप के बच्चे हैं, जो कूड़ा कबाड़ बिनने वाले बच्चे हैं, जो अपने आप को कहते तो मैकेनिकल इंजीनियर लेकिन बनाते ये पंचर ही हैं। और ये 18 साल बाद वोटों में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये कहते हैं कि हम शरीयत को मानेंगे, हम संविधान को नहीं मानेंगे, लेकिन उसी संविधान का प्रयोग ये वोटों के रूप में करते हैं। और जब ये वोटों के रूप में कन्वर्ट हो जाते हैं तो हमें वही बंगाल में बलिदान देना पड़ता है, हमें केरला में बलिदान देना पड़ता है, हमें छत्तीसगढ़ में बलिदान देना पड़ता है, हमें जम्मू एंड कश्मीर बलिदान देना पड़ता है। ये जो जिहाद है, जनसंख्या जिहाद, उसको जनसंख्या नियंत्रण नीति का जो मोदी जी का बाण है, योगी जी का बाण है, उससे घायल करने की बात है। अगर जनसंख्या विस्फोट राष्ट्र में हुआ तो सबसे पहले ये यहाँ का जो मूल निवासी सनातनी, जिसका ये राष्ट्र है, वो मारा जा रहा है, मारा अभी भी मारा जा रहा है। ये जनसंख्या जिहाद करके 12 साल बच्चियों के साथ रेप करते हैं, जनसंख्या जिहाद करके बारह ठो आठ आठ ठो नौ ठो शादी करते हैं।
आप ही लोग कह रहे हैं कि समान नागरिकता किन लोगों को मिलनी चाहिए? समान नागरिकता
समान नागरिकता हमें मिलनी चाहिए भैया, हम बहुसंख्यक है और हमें ही अल्पसंख्यक कर दिया गया है। इनके लिए अलग कानून है, इनके मदरसों को, इनके जो इनके मस्जिद है उनको सरकारी अनुदान किस बात से? वो मेरे टैक्स का पैसा है भैया, वो मेरे टैक्स का पैसा है और हमारे मंदिरों का पैसा सरकार के संरक्षण में। ये कहाँ का रूल है हमें समझ में नहीं आता है। ये यहाँ का पुलिस का कानून
मतलब आपका कहना है कि जिस तरह से उनके मदरसे मस्जिदों के जो पैसे हैं जैसे वो इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही हिंदू हिंदुओं को मिलना चाहिए।
बिल्कुल, देखिए एक एक सिर्फ मंदिर की ही बात नहीं, मंदिर मुक्ति तो करना ही है, वो तो हमारे आंदोलन में है ही। इसके अलावा ऐसे ऐसे तमाम अंग्रेजों द्वारा जो बनाए कानून है, पुलिसिया कानून, वो तो गड़बड़ है ही। 222 कानून है उसके अंदर। ये पांच कानूनों के अंदर आप अगर देखेंगे, पूरा ड्राफ्ट देखेंगे तो 222 कानून है। आप बताइए कि आज का जो पुलिस पुलिस महकमा है वो वो किस कानून से काम करता है? क्या आज के संविधान में कहीं कुछ वो कॉपी पेस्ट करके तो 222 है, उसी 222 नियमों जो कानून है उसको हटाने के बाद चल रही है। आज का पुलिस सिस्टम क्या भारतीय परंपरा पे काम कर रहा है क्या? कहीं आप बता दीजिए कि कोई आज का जो पुलिस सिस्टम है वो पूरी तरीके से अंग्रेजी कानून पे निर्भर है।
तो सुशील जी क्या कह मतलब क्या कहना चाहते हैं कि संविधान बदल देना चाहिए?
संविधान में संशोधन तो होता है ना, राजीव गांधी ने भी किया, इंदिरा गांधी ने भी किया, मोदी जी भी कर रहे हैं ना, नहीं कर रहे हैं क्या? मोदी जी के विरोध में वहां नारे नहीं लगे, राष्ट्र के विरोध में नारे नहीं लगे, हमने राष्ट्रद्रोहियों के खिलाफ नारे लगाए।
लेकिन सुशील जी, समान शिक्षा की आपकी मांग है, केंद्र सरकार ये कहती है कि सबको समान शिक्षा दी जा रही है, क्या कहना चाहिए?
कहां दी जा रही है? मदरसों में आप अनुदान देके आतंकवादी तैयार हो रहे हैं, ये समान शिक्षा है?
मदरसों में हमारे टैक्स के पैसे से अनुदान जाता है और वहाँ आतंकवादी रूपी जिहादी तैयार होते हैं और आप कहते हो समान शिक्षा है। कहाँ का समान शिक्षा मुझे समझ में नहीं आता है। इस तरह का समान शिक्षा में नहीं चाहिए भैया।
बिल्कुल सुशील जी, जी,
ये राष्ट्र तो हिंदुओं का है, ये राष्ट्र सनातनियों का है, ये प्रभु श्री राम का है, ये भगवान कृष्ण का ये राष्ट्र है। ये इन जिहादियों का राष्ट्र नहीं है। इनको हमने रहने दिया, ये जनसंख्या जिहाद के थ्रू आज 40 करोड़ हो गए और हमें आँखें दिखा रहे हैं ये।
लेकिन क्या कहना चाहेंगे जो घुसपैठ नियंत्रण की आप लोग मांग कर रहे हैं, केंद्र सरकार ने इस पे सी एनआरसी जैसे कानून बनाने की कोशिश की जिस पर आंदोलन हुआ, प्रदर्शन हुआ, तो सरकार तो काम कर रही है।
भैया घुसपैठ का नतीजा है जो हम बंगाल खो दिए। बंगाल में राष्ट्रवादी सरकार नहीं आ पाई। सारे रोहिंग्या का डुप्लीकेट वोटर कार्ड बना के और उससे वोटर आधार कार्ड बना दिया। आधार कार्ड बनाने के बाद उनको वोटिंग का राइट हो गया। यहाँ तो ये जनसंख्या फैलाई रही है, घुसपैठ के थ्रू भी जनसंख्या ला रहे और सिर्फ़ इसलिए रह गया इस्लामिक राष्ट्र बनाना है, गजवा हिंद लागू करना है।
सुशील जी, साफ तौर पर जो घुसपैठ नियंत्रण है जिस पर हम बात कर रहे थे, लेकिन धर्मांतरण नियंत्रण, धर्मांतरण नियंत्रण किस तरह की मांग कर रहे हैं, उसमें किस तरह की चीजें आप लोग चाहते हैं?
ऐसा है कि ये जो है छल बल कल सब चीज़ अपना रहे हैं। इनका एक ही एजेंडा है जो मैंने पहले कहा था। इनका कहना है कि जितनी ज़्यादा हमारा वोटिंग राइट में जनसंख्या होगी, वोट देने वाले चाहिए। भाई आज ये पैदा भी करेंगे जनसंख्या के थ्रू तो 18 साल बाद वो वोटों का अधिकार मिलेगा ना। लेकिन अगर ये हिंदू लड़की को धर्मांतरण करके जिहाद कर लेते हैं तो वो तो आज के डेट में वोटर है ना। क्यों नहीं समझ रहे हैं बात को? ये बात आम आदमी को नहीं समझ में आती, लेकिन आप इंटेलेक्चुअल हैं, आप आप जर्नलिस्ट हैं, आप अच्छे जर्नलिस्ट हैं, बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं, आप इस बात को समझिए।
सुशील जी, साफ तौर पर अगर कोई व्यक्ति अपनी मर्जी से धर्मांतरण कर रहा है तो?
मेरी बात आप नहीं समझ रहे।
जी जी।
मर्ज़ी मर्ज़ी से धर्मांतरण कहाँ कर रहा है? ये हरामखोर, ये जो मुल्ले के औलाद हैं, ये जितने भी अल्लाह मौला वाले हैं, ठीक है, ये जो है नाम बदल के तो जिहाद करते हैं, लव जिहाद। ये अपना नाम कभी ओरिजिनल बताते कहाँ हैं? मैं तो यही बात जंतर मंतर पे भी बोला कि हमने कहा गयासुद्दीन गाजी मोतीलाल नेहरू, ये कुकुर फिरोज खान, इनके औलादे सारे, ये मुगलों के वंशज हैं, ये अपना नाम हरदम बदल के आज राहुल खान, राहुल गांधी बना हुआ है।
तो सुशील जी, साफ तौर पर जो Bharat Bachao Andolan है कब तक चलता रहेगा?
देखिए फिलहाल तो अश्वनी जी, भाई प्रीत सिंह जी और और छह हमारे जो और जो कार्यकर्ता हैं, जो अन्य लोगों को पुलिस ने वहां बंद कर रखा है कि सौहार्द न बिगड़े और यहाँ पे कोई बड़ा कांड न हो जाए। तो अभी तो फिलहाल हमारे मित्र जो हमारे भाई, हमारे लीडरशिप जो जेल के अंदर है, वो इस समय दिल्ली का तिहाड़ जेल में वो लोग हैं और उनकी बेल की बात हो रही है। और हम लोग इस आंदोलन को बाहर रूप बाहर रूप में जितने भी कार्यकर्ता बाहर हैं, मैं उनसे यही आह्वान करता हूं कि आप अभी अभी शाम तक आप देखिएगा ट्रेंड कर जाएगा। सोशल मीडिया पे हम लोग ट्रेंडिंग करने जा रहे हैं, जनता को बताने जा रहे हैं कि ये पूर्णतः अंग्रेजी कानून को हम हटाने गए थे और उसी अंग्रेजी कानून के तहत इन लोगों ने हमारे लोगों को अरेस्ट कर लिया।
सुशील जी, केंद्र सरकार भाजपा की है, प्रदेश सरकार में योगी योगी जी बैठे हैं जो कहीं ना कहीं हिंदुत्व की छवि इससे पहचाने जाते थे और शायद प्रदेश की जनता और जो उनका संगठन था हिंदू वाहिनी, जिसकी वजह से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और उनका हिंदुओं का भरपूर समर्थन मिला। क्या लगता है केंद्र सरकार अगर आपकी मांगों पर या आपके पांच कानून पर विचार नहीं करती तो क्या कदम होगा?
मैं बता दूं आपको, हमने लिखा भी देखिए, अभी तो ये एक चिनगारी है, ये आगे चलकर एक बहुत भयंकर आग के रूप में लेगी और भारत जल्द हिंदू राष्ट्र बनेगा। इस देश के अंग्रेजी कानूनों को हटाना ही होगा। यदि पीएम को गाली कोई देता है तो अंग्रेजी कानून के तहत बच जाता है, हिंदुओं के खिलाफ अभद्रता करता है तो अंग्रेजी कानून के आड़ में आके बच जाता है, लाल किले पर देश के शान मेरे प्यारे प्यारे तिरंगे का अपमान करता है तो वो इसी अंग्रेजी कानून के आड़ लेकर बच जाता है। कौन? यही अल्लाह मौला के औलाद जिनको हम लोग काटने की बात कर रहे थे वहां पे। शाहीन बाग जैसे घिनौनी साजिश जो करता है वो कैसे बच जाता है? वो बच जाता है इसी अंग्रेजी कानून का आड़ लेके बच जाता है। ठीक है, सड़क जाम कर महीनों तक सिंधु बॉर्डर पर बैठा डकैत टिकैत कुकुर कसाई के सारे औलाद, मुगल के औलाद सब बैठे हुए हैं किसानों, फर्जी किसान आंदोलन लेके। वो इसी अंग्रेजी जो कानून है जो 222 हम लोग हटाने की बात कर रहे हैं, उसी कानून के तहत तो वो आड़ लेके बच जा रहे हैं सब। और प्रधानमंत्री जी से शक्ति है, जो ताकत है, वो कुछ नहीं कर पाए।
लेकिन लेकिन वो तो लेकिन किसान किसान जो सुशील जी बैठे हैं वो तो कृषि कानून के विरोध में बैठे।
वो तो साजिश है, षड्यंत्र है कि एक भी किसान वहां कहां है? पीएफआई के दल्ले हैं सारे, जब पाकिस्तानी है कुकुर।
अगर अगर किसान नहीं चाहता कि ये कानून उस पर उसको उसको दिया जाए तो क्यों नहीं सरकार वापस ले लेती?
नहीं, सरकार सरकार कोई गलत काम करेगी तब तो वापस लेगी भैया। ये तो इश्यू बनाना था इनको। उस समय बंगाल चुनाव था, अभी उत्तर प्रदेश का चुनाव आ गया है, तो इनको एक बढ़िया टिटिम्मा मिल गया है कि ठीक है इसमें बैठे रहो और सरकार को बदनाम करते रहो। कुल मिला के आपको एक बात बता दें, ये जितने भी अल्लाह मुल्ले के औलाद हैं, मैं आपको बता दूं, आपका आप अपना जरूर इस पे वो बीप पीप क्या लगाते लगा दीजिएगा। मुझे इनसे इतनी नफरत है, इतनी नफरत इन राष्ट्रद्रोहियों से। हम लोग इनके ये जो पांच कानून की मांग करने गए थे और अपनी मांगों को वहां बहुत सुदृढ़ तरीके से रखा गया, लेकिन जब मीडिया ने कुछ सवाल किए तो हम लोगों ने वही बात कहा जो ये भेड़ बकरी तरह पैदा करते हैं, ये जमीन जिहाद करते हैं, लव जिहाद करते हैं, ये तमाम तरीके के जिहाद करते हैं, मंदिरों में तोड़फोड़ करते हैं और इसी कानून का, अंग्रेजी कानून का आड़े लेकर आड़े लेकर बच जाते हैं। कश्यप जी, डर क्या है?
डर ये है कि आज अगर मान लीजिए जनसंख्या विस्फोट, जनसंख्या जिहाद जिस तरह से ये वोटों के, वोटों को कन्वर्ट करने के लिए, मतलब अपनी इस्लामिक राष्ट्र और गजवाए हिंद लागू करने के लिए वोटों का इस्तेमाल कर रहे हैं, इनके लिए जितने भी जिहादी हैं, इस्लामिक, इस्लाम को मानने वाले लोग हैं, वो एक वोटों के लिए मशीन है। इनके अंदर कोई मानवता नहीं है, उर्दू में बोले तो इंसानियत नहीं है। तो कुल मिला के ये है कि मतलब घूम फिर के बात वही आती है कि ये सिर्फ वोटों के लिए सारा काम हो रहा है। और जब जल्दी नहीं अगर जनसंख्या नियंत्रण कानून बनता है राष्ट्र में, तो इसी तरीके से डर ये है कि ये डेल रोज एक बच्चा पैदा करते रहेंगे, चाहे वो लव जिहाद करके करते रहें, चाहे हलाला करके करते रहें, और जनसंख्या बढ़ा के वोटों में कन्वर्ट होते रहेंगे।
तो सुशील जी सुशील जी, भारत भारत, सुशील जी, भारत किससे बचाना चाहते हैं आप?
भारत हम इस्लामिक कट्टरपंथियों से बचाना चाहते हैं, ये जो जिहाद कर रहे हैं इनसे बचाना चाहते हैं, हम रोहिंग्या से बचाना चाहते हैं। ये पवित्र भूमि भगवान राम की है जिसपे ईश्वरीय अवतार मोदी जी आए हैं पांच हजार वर्ष बाद, और योगी जी जैसे ईश्वरीय अवतार इस पृथ्वी पे आए हैं। तो हम ये चाहते हैं कि उन्हें भगवान राम को भी वनवास झेलना पड़ा था, कई वर्ष लग गए थे। भगवान कृष्ण ने भी काफी प्रयास करने के बाद देखा होगा, तो एक महाभारत में आपने देखा होगा तो जो कौरव थे, कौरव रूपी उनके अंदर राक्षसीपन आ गया था। आज ये इस्लाम के मानने वाले लोग, ये रावण रूपी राक्षस हैं, ये म, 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 ये क्या नाम है इसकी, शूर्पणखा रूपी राक्षसी हैं सारी। जितने भी आप वामपंथी पत्रकारें देखेंगी, वामपंथी जिहादी जितने भी चल रहे हैं, कहने का तात्पर्य ये है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून जल्द से जल्द सरकार लागू करे। बाकी जो नारे लगे हैं उसकी पूरी जिम्मेदारी लेते हुए हिंदू आर्मी ये कहती है कि हम इस तरह के नारे आगे भी लगाते रहेंगे और हमें गर्व है कि हम इस पांच कानूनों को मांग लेके गए और वहां पे हमने राष्ट्र हित में राष्ट्रद्रोहियों के खिलाफ नारे लगाए।
ठीक ठीक है सुशील जी। तो ये थे हमारे साथ हिंदू आर्मी चीफ सुशील तिवारी, जिन्होंने बेबाक तरीके से अपनी बात को रखा। लेकिन साफ तौर पर अब जिस तरह से चीज सोशल मीडिया पर ये चीज़ें चल रही हैं कि हिंदू आर्मी चीफ दंगे कर करवाने का काम कर रहा है और जिस तरह से भड़काऊ भाषण दे रहा है, लेकिन उन्होंने साफ तौर पर बताया कि हिंदू राष्ट्र की मांग को लेकर हिंदू आर्मी चीफ और हिंदू आर्मी लगातार प्रदर्शन कर रही है, अपनी बातों को रख रही है और Bharat Bachao Andolan जब तक इनकी मांगों पर विचार नहीं किया जाएगा तब तक चलता रहेगा।